हेलो दोस्तो स्वागते आप सभी लोगों का एक नई वीडियो में तो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ हम केसे पता करें चाहे वो सूपर स्लिम मोडल हो पीएसटू का या स्लिम मोडल हो तो हम केशे पता करें दोस्तो कि हमारा ये जो लेंस हो पाएगा या नहीं तो दोस्तो आप काऊगे कि ये तो एक सिंपल सी बात है अगर आपकी सीड़ियां काम नहीं करेंगी तो ये लेंस बेकार हो चुका है तो वीडियो को complete देखना इसमें मैं आपको काफ़ी कुछ बताने वाला हूँ और कुछ ट्रिक हैं जो आपको मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ दरासल मैं वीडियो कुछ ओर सूट कर रहा था लेकिन मेरे सामने भी ये प्रोब्रम आने लगी है तो मैं आपको इसके बारे में बता रहा हूँ तो दोस्तो देख लीजिए अभी मैं आपको यहाँ पर लेंस को चला कर दिखाता हूँ तो इसमें दोस्तो लाइट तो जल रही है आपने भी किसी देखे होगी नोटिस की होगी तो लाइट जलने से कुछ नहीं होता है दोस्तो हमें पता करना पड़ता है कुछ प्रोसेस से यानि कुछ प्रोसेस करना पड़ती हमें इसके लिए तो यहाँ पर देखे मैं इसको कर रहा हूँ और अब यह देखते हैं हमारी सीडी चलती है या नहीं कर दो दोस्तों देख लीजिए अभी तक हमारा गेम जो है चालू हो जाना चाहिए तक पर यहां पर चालू नहीं हो रहा ठीक है दोस्तों लेंस सीडी की जो रीडिंग है रीड करने की कोशिस कर रहा है और आपने एकड़कड़ा भी अबात भी सुनी और आप देख रहा हो यह आगे पीछे भी हो रहा है पर आपको इसमें रेड लाइट नहीं दिख रही होगी क्योंकि यहां पर एक रेड लाइट आगे पीछे हो रही है मेरे फोन की फ्लस अभी लाइट जली हुई है इसलिए आपको नहीं दिख रही है तो दोस्तों देख लिजिए यह नहीं चल रहा और अभी हमारी जो इस्क्रीन है बलेक है चलिए में कुछ और दूसरी सीडी लगाता हूं इस पर और आप इस सीडी का हाल देखो इस पर जो लेंस के द्वारा दोस्तों कुछ रखीले बना दी गई है इस तरह से गोल गोल तो मेरे पास है कि यह प्रेंस आप पर्सिया की है बोरियर वित्तन की चलिया में इसको चलाते हैं देखते हैं यह चलती है यह नहीं हुआ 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 है कभी कवा सीडी चल जाती है और अभी आप देख्लो अभी तक हमारे गेम चालू होजाना चाहिए ऍरकिन इसक्रिन अभी तक ब्लेक थे तो अब इसमें आप काफी बार परिसान हो जागी कि भाई हमारा लेंज तो चालू है क्या ये गेम खराब हो गया तो दोस्तो गेम खराब नहीं होता है लेंज खराब हो जाता है और इसके अंदर जो मेट्रिक चेप है कभी-कभी आप सोचते होगे कि वो भी खराब हो गई है क्या अगर वो खराब हो जाएगी तो द नई डीवीडी है जो मैंने एक दो बार भी यूज नहीं की तो हम इसको चला कर देखते हूं तो यहां पर मैंने सीडी दूसरी वाली लगा दी है यह वाली और मेरे पास कुछ डीवीडी है अब हम बिलूरे वाली चला के देखेंगे आप देख रहा हूं दोस्तों इसमें काफी स्क्रेच हैं तो आप बोलोगी यह नहीं चलेगी अगर दोस्तों आपने एक नया लेंस ल काफी लोग लगवाते हैं मैंने भी काफी वाल लगवाया है और दोस्तों अगर आपने काफी मरब एक दम नया लेंस लगवाया है काफी महेंगा तो दोस्तों देख लिजए यह तो चल गई है क्योंकि यह सीडी एक दम फिरेश्ती पर इसमें होगा क्या चल तो गई दोस् तो जैसे कि देख लीजिए नहीं तो ये इतना टाइम अभी तक नहीं लेता तो ये वाली हमारी एक चल रही है अब बहीं बात हम करें दोस्तों इस ब्लू-ray डीवीटी की अगर आपने एक नया लेंस लगवाया है तो दोस्तों आपकी डीवीडी या सीडी जितनी भी गंदी होगी या ज्यादतर इसकी रेच उसमें होंगे बस उसमें होना क्या नहीं चाहिए दोस्तों आपके यहां पर जो ब्लेड वागिरा के या नाकूनों के निसान उपर वाले इससे पर नहीं होना चाहिए अगर आपने एक नया लिंस लगवाए है तो वह 100% आपकी CD DVD चला ले तो दोस्तों अगर आपके पीछे साइट वाला प्रिंट खराब है तो फिर वो आपकी CD नहीं चलेगी चाहिए नहीं हो या पुरानी लेकिन अगर आपने एक नया लेंस लगाए है तो इतने से स्क्रेचों से उसका कुछ नहीं होगा आपके जो गेम है एकदम से बहुत ही स स्मूथली चलेगा क्योंकि मैंने काफी खेला हुआ है तो दोस्तों देख लिजिए अभी यहाँ पर PlayStation लिखा आया और यह DVD वीडियो पर चला गया तो हम यहाँ पर एक जबाय देते हैं और देखते हैं गेम चलता है या नहीं तो आप लेंस की आवाज सुनिए यह देखिए फिर से PlayStation लिखा हुआ है अब देखते हैं यह चलती है या नहीं तो आप देख सकते हैं यह वापस डीवीडी मोड पर आ गया और यहाँ पर लिखा हुआ है PlayStation डिस्क तो अब चलिए दोस्ता हम मेट्रिक सेटिंग करके देख लेते हैं हो जकता है वहाँ से कुछ हमारा प्रोब्लम हो रहा हो तो दोस्तों मेट्रिक सेटिंग करने के लिए यह आपको पहली नंबर की ट्रिक बता रहा हूं आप पहली मेट्रिक सेटिंग से चेक कर लें तो आपको यहाँ पर ट्राइंगल और ओधा बाकर रखना यानि सर्कल मैं थोड़ा इसको पास में रख लेता हूं और कुछ इस तरास इसको रिशेट करूंगा और अभी मैं अपने एक आठ से फोन पकढ़ा हूं तो थोड़ी दिक्कत हो रही है मुझे तो दोस्तों देख लिए यहाँ पर हमारे डीवाइज बन पर है यानि डेव बन पर तो हमारी सेट रिंग सही है कभी-कभी होता क्या है दोस्तों यह डीवीडिय मोट पर होता है त तो आपकी जो गेम की CD या DVD है जो DVD मोट पर चलती है ठीक है तो यहां से हमें कोई दिक्कत नहीं है तो हम यहां पर कुछ छेठार नहीं करेंगे इसको सीधे प्रिसेट कर देंगे ठीक है अब चलिए हम इसको हटाते है सीडी को अब हम चलाते हैं दोस्तों यह प्रिंस अपरसिया तू थोरने से से कुछ यह है मतलब ठी वाला जो part है प्रिंस अपरसिय का वह वाला है अब इसको हम देखते हैं यह चलती है या नहीं तो वापिस वही दिक्कत तो दोस्तों यह हो रही है हमारी लेंस से चलिए अब हमारा लेंस क्या बाकिया ही खराब है क्यूणकि दोस्तों इस पर जो हमारी Ulaunch सी सीडी मैं आपको दिखाई यह कहीं पढ़ी होगी भी ढून कर देखा derivatives हो दोस्तों यह रही Ulaunch की CD और यह देख लीजी इस टाइब की होती है यह तो दोस्तों यह कम लेज़र यानि ये बहुती आसानी से चल जाती है बले आपका लेन से जादवी बहुत जादवी कमजोर है या बेकार हो गया है लेकिन इस टाइप की सीड़ी इजीली चल जाती है मैंने काफी चल आई हुए और ये भी एक बार में दोस्तों चल आई गया तो ये देख लिए दोस्तों यहां पर यूलोंच हो गया और यहां पर किसी तरह का पेंट डाइब यहां हमारा मेमोरी कार्ड नहीं लगा हुआ है तो दोस्तों यह अभी तक मेरी हारड ड्राइब यहां पर कनेक्ट है तो हम इसको disconnect कर देते हैं और आप इसकी speed देखो कितनी तेज यह घूम रही है आपको अब आज आ रही होगी है तो दोस्तो जब यह read करती है हमारी cd इसकी speed होती है 3.5 3.5 एमबी पर सेकेंड के आस पास तो मैंने speed वाला एक वीडियो बनाया आप वो वीडियो देख लीजिए चलिए हम मैं आपको इसका solution बताता हूँ आप इसे किस तरह से सही कर सकते हो अगर आपका लिंज सही है तो दोस्तो देख लीजिए सब में पहला जो process करना है हमें क्या यहाँ पर आप एक यह switch देख रहे हो मैं focus करूँ तो यहाँ पर आपको यह switch दिखा तो इसमें आपको डालना है दोस्तो थोड़ा सा जो हमारे पास होता है तारपीन या घासलेट का तेल यानी मिट्टी का तेल आप उसको डाल कर यहाँ पर देखिए कभी कभी दोस्तो यह switch सही से बर्क नहीं करता उस condition में आपकी CD DVD नहीं चलती अब यह बात मुझे कैसे पता है क्योंकि दोस्तो मैंने काफी बार ट्राइ किया हुआ है और यह सब फोल्ड था इस switch का तो उनने कुछ chemical type का इसमें डाला और इस switch को 3-4 बार दबाया और दोस्तो हमारा lens एकदम से काफी अच्छे से work करने लगा हर DVD CD चलने लगी ठीके दोस्तो तो यहाँ पर अब हम ट्रिक करके देखते हैं काम करती है या नहीं तो मैं थोड़ा से यहाँ प मैंने निकाल लिया और इस switch में डाल रहा हूं अब हम इसको switch को दबाएंगे अच्छे से इसका अच्छी मदद से ताकि हमारा switch दबे या हम इसी माच इसकी तीली से इसको दबाएंगे कुछ इस तरह से ताकि इसमें जो भी कारवन वगेरा जम रहे या dust वगेरा जम रहे है वो अच्छे से clean हो जाए और हमारा lens प्रोपर काम करने की कोशिस करें तो दोस्तों मैंने इसको 10 मिनिट तक इसे इसे करा और इसको सुखा भी दिया इसमें जो होता है जो अपन ने अभी डाला इसमें तार्पिन और अब दोस्तों देख लीजी ये प्रेंस ओपर से की वही सीडी रही जो हमने पहले लगाई थी चलिए अब हम इसको लगाते है यहाँ पर कुछ इस तरह से और अब देखते हैं इसका क्या ये लेंस हमारा सही हुआ है या नहीं तो दोस्तों आप लेंस की मूवमेंट देख सकते हो ये रीड कर रहा है और आप उपर भी लोडिंग देख सकते हो दोस्तों लोडिंग आ चुकी है तो अब चलिए दोस्तों ये तो रही अब मैं आपको ये को ट्रिक बताता हूँ अब दोस्तों देख लिजिए यहाँ पर आपको अगर आपके पाँस काफी पुरानी सीडी या डीवीडी है तो आपको इसको सेनिटाइजर से अच्छे से क्लीन करके फिर लगाना हूँ ठीक है दोस्तों और अब दोस्तों मैं आपको एको ट्रिक बता रहा हूँ आपको एक कपड़ा लेना है अच्छा साफ सुत्रा जो चिकना कपड़ा हो और उसको आपको दोस्तों उस पर सेनिटाइजर करना है ठीक है तो अभी मैं अपने एक हाथ से फोन पकड़ा हूँ तो मैं इस पर सेनिटाइजर कर ले रहा हूँ तो दोस्तों देख लिजिए कपड़ा मैंने गीला कर लिया और यह मेरी सर्ट है और आपको फिर करना क्या है कुछ इस तरह से हलके हलके से आपको लेंज को क्लीन करना है इसकी जो आइस है इसकी आइस पर सेनिटाइजर लगना चाहिए बिल्कुल हलके हाथों से ज्यादा टा तो आपको इसको अच्छे से सेनिटाइजर से क्लीन करना है इतना भी नहीं कि बे के अंदर चला जाए बस उपर उपर से इसकी जो क्लीनिंग हो जाए आप चाहो तो लेंज को यानि इस कांच को थोड़ा-थोड़ा हलका सा दबा सकते हो लेकिन ध्यान रखे कि आप इसकी स पर चैसे सूखने दें लगवाप पांच मिनिट तक मैं सूखने देता हूं तो दोस्तों पांच मिनिट हो गए हैं और ये रही मेरी प्रिंस ओप परशी अदा सेंड टाइम की सीडी तो चली अब हम इसको चलाते हैं तो दोस्तों पेले ये बिलकुल भी नहीं चल रही थी लेकिन अब ये थोड़ी थोड़ी वर्क करने लगी हैं 100% ये सही होता है या नहीं होता है तो दोस्तों ये चांस रेता है आपके लेंस की उपर अगर आपका लेंस काफी टाइम पुराना है अगर लेकिन अगर आपका लेंस दोस्तों अगर आपका गेम 18 साल पुराना है अ सकता आपका लेंस काम करने लगे तो दोस्तों देख लिजिए लेंस पर यानि ये रीडिंग तो कर रहा है पर इसमें क्या प्रोब्लम रहेगी ये लोडिंग ये लंबी-लंबी लेगा और हो सकता आपकी जो ब्लू रे वाली डीबीडी हो वो भी एक आद दो चलने लग जाएं तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना चैनल पर न आए हो तब भी सब्सक्राइब भी जरूर करना तो दोस्तों ये काफी मेरा मैंने आपको बताया मैंने काफी टाइम पुराना मेरा प्लेस्टेशन है और जो मैंने इसमें लेंस डाला हुआ था वो भी दोस्तों पुराने ही है क्योंकि इसका लेंस काफी पहले खराब हो गया था और मेरे पास अभी इसके पांसे सेट यानी तीन चाल लेंस और रखे हुए है तो दोस्तों देख लीजिए मेरे पास ये पांस सेट थे एक मैंने तोड़के आपको दिखाया तीन ये रहे और एक इसमें डाला हुआ है ठीके दोस्तों तो दोस्तों अभी आपने गाड़ी के वास सुनी इसलिए मैं वीडियो पोस्त कर देता हूँ और कभी कभी मुझे करने ही पड़ती है क्योंकि मैं अपने एक हास से आप फोर्म पकड़के सब कुछ नहीं दिखा सकता तो यह अभी हमने केस्टल बेनिया की सीडी लगाई है देखते हैं यह चलती है या नहीं तो यहाँ भी प्लेश्टेशन लिखा आ गया है पेले यह दोस्तों डीवीडी मोड पर भाग रहा था साहिद अब यह चल जाईए तो दोस्तों यह ट्रिक करके आप कुछ-कुछ गेम चला सकते हो दोस्तों देख लीजिए यह गेम भी चल गया बहुती इजीली तरीके से तो आप वीडियो कंप्लीट नहीं देखोगे तो उसमें मेरी कोई कलती नहीं होगी तो एक मेरे पास यह है पेस करके यह मैंने जो एक प्लेश्टेशन खरीदा था पुराना यह उसके साथ आई थी तो आप देख लीजिए दोस्तों लेंस की डिसटने की अब आज भी अभी तक आ रही है दोस्तों वीडियो 18 मिनिट की होगी है वीडियो का हम यहीं खतम कर देते हैं